हेलो फ्रेंद्स गुड मॉर्निंग ओके आज हम स्टार्ट कर रहे हैं BST का फॉर्स चाप्टर BUSINESS STUDIES क्लास 12th फिर्स चाप्टर इस नेचर और सिग्निफिकेंट्स ओफ मैनेश्मेंट ओके चलिए शुरू करते हैं फिर्स चाप्टर मुझे पता नहीं क्यों लगता है इसा कि बच्चों को ना बीस टी में बहुत डर लगता है यहर कुछ भी नहीं है बीस टी इस नथिंग सबसे इजी सबजेक्ट सबसे इजी सबजेक्ट इस बिजनस टड़िस राइट ओके 11th क्लास में बढ़के आएं मैं मान सकता हूं कि हमने 11th क्लास में बीस टी पढ़ी है हम अपनी डेली लाइफ में management को Coach करते हैं कैसे करते हैं वह में समझ ना fierce मेरा आप लोगों से सवाल management क्या है बाई सीधी सी बात एं management हम अपने घर में भी यूज करते हैं पाद में करेंगे, पहले बात करते हैं घर में, क्या management हम अपने घर में use करते हैं, बिलकुल करते हैं, कैसे करते हैं, एक बाद बताओ, अगर मैं management की बात करते हैं, तो simply आपका एक यह answer होगा, management is, चीजों को manage करना, things manage करना, बिलकुल सही, आपको पता है, सबसे अच्छे तरी ममी को बोला ममी आज बहुत भूक लग गया, खाना बनाओ, ममी ने खाना बनाया, हमने एक रोटी खाई, उसके बाद, अब हम वेट कर रहे हैं, नेक्स रोटी आएगी, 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 क्या होता है, कुछ नहीं, अंदर से वाज आती, आटा कटम, कभी ऐसा हुआ, नहीं क्यों, क्योंकि अब वेसी बात है बेटा, ममी मैनेज करके चलती है चीजों को, कि कब मुझे आटा मंगवाना है, कब दाल मंगवानी है, कब क्या मंगवाना है, राइट, अब हम बिसनेस के अंदर बात करते हैं, मैनेजमेंट की क्या वैली होती है, क्या जरूरत होती है, द वो हुमारा मंदर है जैसे आपने देखा होगा let's suppose अगर आप में से कुछ बच्चे अगर कभी वैष्णो देवी गए हो तो आपने देखा होगा it is a school college कुछ भी हो सब जगा पे हमें management की जरुत होती है अच्छा चलो ठीक है ये तो समझ आ गया Sir इसकी definition क्या है? बिल्कुल definition समझते है इसकी definition क्या है definition बिल्कुल simple है ठीक है? और as it is आपको learn करनी है क्योंकि बिटा NCRT की definition है नहीं लिख्या होगे तो marks नहीं मिलेंगे ठीक है? सबसे पहले management is a process of getting things done अच्छा मेरी एक request जब मैं लिख रहा होगा बेटा उसने माप बोट पे देखेंगे जब आपको लिखना होगा I'll give you time ठीक है? management is a process of getting things done with the aim of achieving goals effectively and efficiently ओके समझते हैं इसको बेटा क्या कह रहा है? देखो वो कहता है कि management एक process है management एक process है जहां पर हम getting things done जहां पर हम दूसरों से अपना काम करवाते हैं पेटा management का मतलब ही ही है एक manager क्या करता है? आपको लगता है कि manager काम करता है? कुछ ही नहीं करता है सिर्फ अपना काम manage करता है दूसरों से करवाना कैसे है? यही तो management है, right? management is the process of getting things done with the aim of with the aim of primary aim क्या होता है? achieving organizational goal achieving goals हमारी organization का goal पूरा करना यही management का काम है effectively and efficiently ओके यह दो terms अभी discuss करते हैं effectively and efficiently क्या होता है? एक बार इसको दुबारा से पढ़ते है management is the process of getting things done with the aim of achieving goals effectively and efficiently okay, आगे चलते हैं मिटा people in organization performing diverse tasks but they all are working towards the same goal एक organization के अंदर लोग अलग अलग तरीके से काम कर रहे है अलग अलग direction में काम कर रहे है लेकिन सभी एक motive के लिए काम कर रहे है किस के लिए? organization के लिए management aims at guiding their efforts towards achieving a common objective देखो पिटा होता क्या है एक organization के लिए let's suppose आप purchasing activity कर रहे हो मैं sales के activity कर रहा हूँ कोई और production के activity कर रहा है लेकिन अगर मैं आपसे पूछूँ कि सारे कि सारे किस के लिए काम कर रहे है बताओ किस के लिए? organization के लिए obviously बात है they all are working towards the achievement of organizational goal ठीक है? thus management have to see that tasks are completed and goals are achieved with the least amount of resources at minimum cost अब यह यहाँ पर क्या कहना चाह रहा है यह कह रहा है management काम को ऐसे करवाना चाहती है कि जो काम पूरा हो वो least cost पर हो और timely पूरा हो जाए अब मैंने जो भी पीछे एक topic बोला था आपको अभी समझाता हूँ that is effectively and efficiently अब बिटा मतलब समझते है कि effectively का मतलब क्या होता है और efficiently का मतलब क्या होता है देखो effectively का मतलब होता है किसी भी काम को किसी भी काम को timely पूरा करना that is effectively जैसे let's suppose अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आपको मैंने homework दिया let's suppose अगर आपको मैंने homework दिया और मैंने बोला बिटा कल शाम तक ही आपका काम पूरा हो जाना चाहिए कुछ बच्चे सोचने हैं हम तो कभी भी homework नहीं करते अगर मैं आपको बोलता हूँ कि आपका शाम तक काम पूरा होना चाहिए तो इसका मतलब कहा है कि आपको कल शाम को मुझे homework दिखाना है अगर आप उसको कल शाम तक पूरा कर लेते हैं that is what? that is effectively timely किसी भी task को पूरा करना means effectively और efficiently का मतलब होता है with the minimum cost let's suppose एक organization है ठीक है? उसको कुछ काम करने को मिला कि आपको 10,000 units produce करनी है at this particular cost अगर वो अपना काम time पे पूरा करती है अगर एक महिने का time है अगर time पे पूरा करती है it means that organization is effective लेकिन अगर एक महिने में काम पूरा करने के लिए उन्हों ज़्यादा labors रखी साथ साथ लोगों को रख लिया क्योंकि एक महिने में काम पूरा करना था तो that means उन्होंने extra cost incurred करी अगर extra cost incurred करी तो बेटा हम उसे क्या मानेंगे that is not efficient क्योंकि अगर किसी भी काम को आपको पूरा करना है तो you have to complete it with the least time and also with the minimum cost ठीक है तो यहाँ पर यही कह रहा है does management have to see the tasks are completed and goals are achieved with the least amount of resources at minimum cost ठीक है अब यह क्या कहता है management has been defined under following certain terms that is POSDC यह सारे की सारे पीटा हमारे आगी जाके एक प्रॉपर चाप्टर है उसको ऐसा चाप्टर पढ़ेंगे अब इसका introduction पढ़ रहे है that is planning, organizing, staffing directing and controlling इसको क्या बोलते है हम बिटा POSDC, right? अच्छा यह हमें फिर से effectively के बारे में सिर्फ एक line बता रहा है it refers to doing the right task completing activities and achieving goals that is it is concerned with end result इसका basically motive क्या होता है effectively का कि हमारा काम time पर पूरा होना चाहिए जैसे होता नहीं है कि जब हमें स्कूल का homework मिलता है जब हमारी summer vacations होते है हम काम वाम तो करते नहीं है जैसे end आने वाला होता है हम पाग लोग के तरह कहते है बाई जल्दी जल्दी काम करो अब तो चुटियां ख़़म होने वाली है अब तो माम मारेगी हमारा काम चेक करेंगी ऐसे ही होता है I'm sure आप में से बहुत सारे बचे करते हैं मैं तो तब भी नहीं करता चलिए कोई बात नहीं जो करते है that's really very good जो नहीं करते हैं उनके लिए यही कहूंगा बेटा कर लेना चाहिए next topic is efficiency बेटा next किसकी बात कर रहा है efficiency की दिहान से समझते हैं प्लीज आपस में बाते मत करिये अब यह क्या कह रहा है it refers to doing the task correctively with minimum cost अगर हम अपने काम को same काम को कम पैसों में करते हैं बेटा एक बात बताईए आप कमनी में profit कैसे कमाएंगे आप कमनी में profit कैसे कमाएंगे obvious ही बात है अपनी cost को कम करके जब मेरी cost कम होगी मेरा profit जादा होगा तो obvious ही बात है न अगर मैंने let's suppose 100 पे कमाने के लिए 100 पे कमाने के लिए 1000 उपे लगाया ठीक है 100 पे कमाने के लिए 1000 उपे लगाया तो क्या कहता है अच्छा एक बार नहीं हमें एक छोटा से एक्जाम्पल की हल्ब से समझा रहा है कि effectively और efficiency में क्या फरक होता है पढ़ते हैं जरा इट इस इजियर टू बी effective and ignore efficiency यह कह रहा है बहुत असान है किसी को भी effective बनना होना हम बहुत असानी से बन सकते हैं कैसे कुछ नहीं है let's suppose अगर मैं आपको बोलता हूँ कि मैंने आपको एक target दिया मैंने आपको एक target दिया किस चीज का target दिया मैंने बोला आपको 10,000 units बनानी है ठीक है 10,000 units produce करनी है one month में and you know this thing कि आप ये 10,000 units ना एक महीने में चाहा के भी नहीं बना सकते let's suppose बेटा मैं कहता हूँ अगर मालो 10,000 गाडियां बनानी है क्या एक महीने में 10,000 गाडियां बन जाएंगी मेरे ख्याल से मुश्किल है ठीक है अब इसके लिए क्या अगर मैं आपसे बोलू efficiency की बात करूँ तो efficiency क्या है और effectiveness क्या है मेरे ख्याल से अब तक आपको बेटा यह बात समझ आ गई होगी effectiveness मतलब time पे पूरा करना ठीक है और efficiency का मतलब with minimum cost उस काम को पूरा करना ठीक है अब यह एक बर ज़रा याद यान देंगे please ठीक है क्या कह रहा है efficiency and effectiveness efficiency मतलब minimum cost के साथ करना और effectiveness मतलब time पे पूरा करना अब आपने क्या किया time पे पूरा करने के लिए आपने अगर मान लो आपके पास 1000 labor थे आपने 5000 labor और रख लिए उस काम को पूरा करने के लिए ठीक है आपका काम 20 days में complete हो गया इसका मतलब you are effective लेकिन अगर मैं आपसे पूछो क्या आप efficient है नहीं क्योंकि आपने यह जो 5000 labor extra रखे बेटा उसके ल इसका मतलब इसका मतलब यह क्या कह रहा है एक्जांपल के लिए से समझते है suppose a company's target production is 5000 units in a year to achieve this target the manager has to operate on a double shift due to power failure most of the time the manager is able to produce 3000 units but at a high cost of production manager ने 3000 units यह let's suppose इसको change कर लेते है 5000 पूरी की पूरी units complete कर दी but at a higher cost in this case manager was effective but not so efficient since the same output more inputs were used same output के लिए ज्यादा सा ज्यादा input use करें उसने at times a business may concentrate more on producing goods with fewer resources with fewer resources that is cutting down the cost but not achieving the target production वो कहरे बहुत बार ऐसा भी होता है कि organization सोचते कि और मैं पैसा बचालू, यहां से बचालू, वहां से बचालू लेकिन फिर क्या होता है, फिर काम पूरा नहीं हो बहुता नाहीं पर, ठीक है, consequently goods do not reach the market and demand for the product decreases which encourage the competition to enter into the market, competitor to enter into the market मैं आप से एक बात पूछता हूँ, let's suppose अगर एक organization है, वो कहते है, cause बचाओ, cause बचाओ, cause बचाओ, cause बचाओ अब जब वो कम लोग रखती है, तो दीरे-दीरे production होती है, बेटा एक बाह बताओ, अभी दिवाली गई, ठीक है, दिवाली के आसपस आप क्या करते हो, दिवाली से एक दिन पहले है, दिवाली विल दिन कुछ पठाके खरीद लेते हो, और उससे कुछ दिन पहले भी खरी बढ़ाना है, अब उसके लिए उसने कम लोग रखे, अब जब कम लोग रखे, और मान लेते हैं, कि उसके जो क्राकर्स हैं, वो दिवाली वाले दिन, या दिवाली से next day, market में आते हैं, मैं आप से पूछता हूं, क्या आप उसके क्राकर्स खरीदेंगे, नहीं, क्यों, क्य Usually, high efficiency is associated with the high effectiveness, which is the aim of all manager, because poor management is due to both, inefficiency and effectiveness, poor management दोनों रीजन्स की वेज़ से होती है, inefficiency और effectiveness, इसका difference है अब एक बढ़ पढ़ेंगे, यही चीज़ जो भी हमने discuss करी है, इसी को explain किया हूँ है, चलिए, next topic पर आते हैं, That is characteristics of management, एक बात याद रखना, question paper में जो आएगा, वो, पहली बात तो यह, as आप लोगो को पता होगा, कि बेटा, BST का paper, अब बिल्कुल straightforward नहीं आता, आज से 2-3 साल पहले तक बेटा, यही होता था, कोई BST नहीं भी बढ़ता था था ना, भाई, दबी मांक्स आ जाते थे लेकिन अब तो scenario बिल्कुल change हो चुका है, क्यों? क्योंकि अब वो कहते हैं कि ratification नहीं चाहिए हमें, we don't want किसी ने चार चीज़े रटी और लिखके आगए, चार चीज़े उदर से उस chapter से रटी और लिखके आगए, पहले बेटा ऐसी करते थे, मुझे पता है, आप लोगो बिल्कुल change हो चुका है, अब case study based paper आता है, almost 80% case studies होंगी paper में, okay, तो paper में अगर कभी भी question आता है, features of management, ठीक है, या characteristics of management, बहुत आदा same thing, कई बर क्या होता है, paper में question आता है, features of management, हम सोचते हैं, ये क्या है, हमने तो characteristics पढ़ा था, इसलिए मैं आपको दोनों पढ़ा रहा ह features of management, और characteristics of management, अच्छा, एक छोटा सा discussion, इसको start करने से पहले, बिटा होता कि है, कि ना, जो हमारे CBSC board है, वो जो हमारे paper check करता है, business studies का, वो कहता है, कि मुझे इसके अंदर जो language चाहिए, वो NCRT की चाहिए, ठीक है, आपको ये जो भी study material है, इसकी जो language है, that is totally based on NCRT, कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो NCRT में additions हुई है, deletion हुई है, as per CBSC norms, मैंने वो सारे इसमें changes कर रखे, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, वो ये, कि NCRT, CBSC ये कहता है, कि मैं NCRT की language follow करूँगा, पहली चीज़, दूसरी चीज़ वो कहता है, बिटा, कि आपको जो NCRT के अंदर, जो ये headings एखी हुए, ये as it is लिख के आनी है, अब होता कि है, ये as it is लिखना ना कभी-कभी हमें एक task लगने लग जाता है, कि यार हम as it is कैसे लिख सकते हैं, हमारे ले तो possible ही नहीं है, बिटा, सब कुछ possible है, everything is possible, nothing is impossible in the world, right, तो इसको learn करने के लिए, मैंने कु मैं लिखने के लिए time दोँगा, please, सिर्फ board पे देखेंगे आप लोग, ओके, इसको learn करने का तरीका, जितने भी इसके points है, बिटा, उसको learn कैसे करेंगे, वो समझते हैं, learn करने के लिए एक छोटा सा code है, छोटा सा code है, that is, pig goes mcd, pig goes mcd, ठीक है, आपको इसी के help से, पूरे, जितने, पूरी BST के अंदर, जितने codes आने, बिटा, सारे learn हो जाएंगे, सारे के सारे headings, आपको इसकी help से learn हो जाएगे, मैं आपको यही तो कह रहा था, start करने से पहले, बिटा, BST is very easy, quickly, सिर्फ, बस मुझे एक ही commitment चाहिए आपसे, वो यह, कि जो मैं आपको पढ लेक्चर के बाद, खुझ से जरूर पढ़ना, जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जितने भी एक codes लिखवा रहे हैं, इन सब को revise करना, बस यही काम है आपका, इसके लावा कुछ भी नहीं करना, सिर्फ, लेक्चर में बैठो, BST, learn, लेक्चर में बैठो, BST, learn, अब देख ठीक है, अब ठीकोज MCD से है क्या, सबसे पहला point, this is all pervasive, अभी मैंने आपको इसका मतलब नहीं सिखाया, अभी सिखाऊंगा, next is, it is an intangible force, management, is an intangible force, यह जिस-जिस word के नीचे मैं underline कर रहा हूं, इसका मतलब यह है पिटा, इस word से code निकला, ठीक है, next is, group goal, management is a group goal, next is, goal oriented, next is, multi-dimensional, next is, continuous, it is a continuous process, dynamic, that's it, बिटा, यह इसको learn करने का तरीका है, ठीक है, कभी भी अगर हम जब भी पढ़ेंगे, character six आएका कहीं पर मैं क्या बोलूगा, बेटा, pig goes mcd, या character six क्या होंगे, आप क्या बोलेंगे, pig goes mcd, इसकी help से, आपको यह paper में नहीं लिख के आना है, this is just only for you, not for exams, ठीक है, एक बार इसको note कर लीजे, फटा-फट, जल्दी से, फिर हम इसको discuss करते हैं, goal oriented process, management is a goal oriented process, पेटा, obviously बात है, management हम इना, हमारा goal, goal achieve करने में, help करता है, क्या कहता है, पढ़ते हैं जारा साथ में, ठीक है, an organization has a set of basic goals, पेटा, मैं आपसे पूछता हूँ, क्या organization का एक goal होता है, हर organization का एक goal होता है, जैसे कि मेरा कुछ goal है, आपका कुछ goal है, ठीक है, आपक में आपने goal बनाया, कि मुझे commerce लेनी है, commerce के बाद मुझे with maths लेनी है, without maths लेनी है, आपका एक goal था, कि मुझे ऐसे कुछ करना है, let's suppose अगर आप कहते हूँ कि आपको CA बनना है, आप कहते हूँ आपको doctor बनना है, अब तो ख्या doctor नहीं बन सकते है, obviously बात है, commerce में आगे, ठी तो आपका goal हो गया, that is your goal, which should be simple and stated clearly, जो simple होना चाहिए और clearly stated होना चाहिए, these goals are basic reason for its existence, हर organization का कुछ goal होता है, इसी goal की वजा से, कोई भी organization market में exist करती है, existence का मतलब market में होना, management unites the efforts of different individuals in the organization towards the achieving these goals, बेटा, क्या कहता है, कि management, जितने भी एक organization में लोग काम करते हैं, आप देखो, अभी हमने पढ़ा था, management की definition में, कि management is something, जहां पर बहुत सह लोग different direction में काम कर रहे हैं for a particular organizational goal, तो जितने भी लोग, अलग-अलग direction में काम कर रहे हैं, उन सब के efforts को जोड़के, organization के goal को पूर करता है, for example, the goal of a retail store may be to increase its sale, but the goal of the spastic society of India is to impart education to the children with special need, thus different organization have different goal, बेटा, हार organization का अपना कुछ गोल है, let's suppose मैं कहता हूँ, एक NGO है, जैसे इसने का, एक NGO है, NGO को गोल क्या है, कि कुछ बच्चों को free पढ़ाना, free education provide करना, that is what, उनका goal है, लेकिन, एक company, जो गाड़ियां बेच लिए, उसका क्या goal है, जादा सा जादा customers को track करना, और अपनी गाड़ी बेचना, this is what, goals, okay, next point पर आते है, management is all pervasive, अब बेटा, all pervasive का मतलब क्या होता है, देखो एक बात याद रखना बेटा, all pervasive का मतलब होता है, कि management की जरूरत हमें हर जगा है, एक बात याद अपना बेटा, जितने भी features होते हैं, सब definitions से ही निकल के आते हैं, किसी भी चीज़ के features, definition में से निकल के आते हैं, तो अगर आपको definition अच्छे से याद है तो आप features बहुत बहुत असानी से बना सकते हो, पता है, तो क्या कहता है, management is all pervasive, that is, it requires at all levels of management, पढ़त एक organization को manage करने के लिए, जो activities होती है, वो सभी के लिए same होती है, चाहे वो social हो, चाहे वो personal हो, ठीक है, ओके, फिर क्या कहता है, management is universal, management is universal, that it requires at all levels, in all organization, as it is required, whether the organization is small or big, business or non-business, इसने ऐसा क्यों बोला, small or big, obvious ही बात है, मैंने अभी आप से का, मंदर में भी, हमें management की जुरुत है, गुर्दवारे में भी है, इस line से साफी पता लग रहा है, all pervasive मतलब हर जगा पे, चाहे वो top है, चाहे वो middle है, चाहे वो middle है, चाहे वो third क्या होता है, operational, इसको हम कभी भ है, for example, a petrol pump needs to be managed as much as hospital और a school, बैटा, obvious ही बात है, अगर hospital में management नहीं होगी, तो क्या होगा, patient आया है, patient लेटा हुए, लेके नहीं जा पारे, ना beds तक पहुंच रहा है, ना उसका treatment हो रहा है, बंदा मर गया, ऐसे ही होता है, और आपका क्या होगा, school जाओगे, क्या करते है, आप जाओगे management होगी नहीं, अगल, बास works तो मैं management नहीं होगी, तो क्या करोगे, जाओगे, और माजमा पारे, 6 कंशे की नहीं होगे, mamat, दस स्कूल पहुंच ओगे, वकया होगे, आड बंदी के स्कूल में नह बजे पोँच ओगे, उठ थे तो होगी, ठीक है, आड़ बं may be quite different बेटा आप management follow करो मैं management follow करो कोई और management follow करे same ही चीज़ follow हो रही है लेकिन हर किसी का करने का तरीका अलग है बस यही difference है और कोई difference नहीं है next point पे आते है management is multi-dimensional अच्छा मैं एक बात बताता हूँ आप मैं इसे किसी को लग रहा होगा कि sir आपने तो हमें यहाँ पे ऐसे लिखवाया pick, goals, mcd यहाँ पे आप ऐसे पढ़ा रहे हैं first point, management, goal oriented process ठीक है तो पेटा ऐसी कोई दिक्कत नहीं है चाहे हम यहाँ पर इसको अलग भी रखते हैं तो भी कोई problem वली बात नहीं है सिर्फ उसिर्फ क्या होता है जब process आता है किसी भी चीज़ का तो आप इसका series चेंज नहीं कर सकते लेकिन यहाँ पे you can change this series अराम से, कोई दिक्कत नहीं है चाहलो, आगे चलते है third point पे third point क्या कहता है पेटा management is multi-dimensional मैं आप से एक बात पूछता हूँ multi का मतलब समझते हो क्या होता है समझते हो ठीक है कुछ बच्चे कह रहे हैं हाँ sir चलो, कोई बात नहीं multi का मतलब मैं बता दे तो multi का मतलब होता है different मतलब एक सर जादा basically बहुत सारे काम करना तो क्या कह रहे है management multi-dimensional ले सिरफ one dimension में काम नहीं करती ठीक है management is a complex activity that three that the three main dimension management की अगर बात करूँ तो management के अंदर three dimension है three dimension कौन से है पेटा three dimension is management of work management of people and management of operation अब बात करते हैं management of work management of people and management of operation होता क्या है ठीक है मैं आप से एक बात पूछता हूँ एक organization के अंदर अगर मुझे काम करवाना है तो क्या सर्फ सर्फ काम पर ध्यान देना होगा मेरे ख्याल से नहीं क्यों पिटा काम करवाने के लिए पहले लोगों पर भी तो ध्यान देना ज़रूरी है भाई लोग होंगे तभी तो काम कराओगे लोग ही नहीं होंगे तो काम केसे कराओगे तो सबसे पहले हम क्या पढ़ते है management of people के बारे में ठीक है क्या कहता है human resource are an organization's greatest asset अब लोग asset समझते है बताओ very good commerce के student अब अब वसी बात है current asset fix assets ठीक है तो क्या कह रहा है जस तरह हमारे current assets और fix assets होते है इसी तरह management के लिए जो उसके पास काम कर रहे है that is human resource वो भी management के क्या है एक asset है getting work done through people is a big task for manager बेटा क्या कह रहा है manager के लिए दूसरों से काम कराना एक बहुत बया task है पता है इसका best example देता हूँ मम्मी के लिए काम करते हो करते हो समझ सकता हूँ है नहीं करते होगे कुछ ही नहीं है मम्मी कहती न बेटा बजार से धही लेओ या चावल लेओ मम्मी मुझे पढ़ना है वैसे सारा दिन फोन पर लगे रहते हो वैसे मम्मी जब कोई काम कहते है तो हमें पढ़ना होता है ऐसी होता न ओके चलो कोई बात नहीं तो क्या कह रहा है manager के लिए काम कराना अभी क्या कह रहा है जिसे अगर मान लो let's suppose होता कि हम किसी class में पढ़ते है तो teacher हमें सब के साथ बोलती है कि बिटा आपके exam शुरू होने वाले है बिटा आप भी पढ़ लो आप भी पढ़ लो ऐसे बोलती है राइट लेकिन कई पर क्या होता है कि teacher ना हमें रोक लेती है teacher कहती बिटा राहुल आप रुक जाओ हम रुकते हैं टीचे पुछते हैं हंजी क्या हुआ बिटा आज class में ध्यान नहीं था बिटा पढ़ाई कर लो हमारे paper आने वाले है राइट क्या कह रहा है management का task होता है लोगो को motivate करना लोगो को enable करना to do work for the achievement of organizational goal by making their strength effective and their weakness irrelevant बिटा अगर मान लीजे आपके अंदर कोई problem है let's suppose don't take it otherwise आपके अंदर मान लो आपको किसी चीज की समझ नहीं है किसी चीज की आपके पास training नहीं है तो that means that is your what that is your weakness और कोई ऐसी चीज़े जो आपको बहुत अच्छे से आती है that means that is your strength तो management हमारी strength को और strong बनाए और हमारी weakness को irrelevant बनाए ताकि मैं अपने काम को असानी से कर लो ठीक है तो क्या कहता है management task of management is to make people towards achieving the organization goal by making their strength effective and their weaknesses irrelevant फिर आते है management of work पे अब क्या कहता है management of work का मतलब क्या है all organization exist to perform some work बिटा हर organization market में अगर बैठी है तो कुछ काम करने के लिए बैठी है let's suppose मैं आप से पूछता हूँ आपने एक business खोला तो इसका bunny आप कुछ काम कर रहे है right अगर मैं कहते हूँ आपने एक office खोला let's suppose आप lawyer बनके आपने एक office खोला lawyer बनके अगर आपने office खोला तो आप क्या कर रहे है services दे रहे है पैसे कमा रहे है that means आप कुछ कर रहे है तो यही तो कह रहे है कि हर organization exist करती कुछ काम करने के लिए कर आप अपने पाप को बोले पाप मुझे एक office लेना office लेके बैठ गे सुब़ जाते हैं कुछ नहीं करते हैं सारा दिन बैठते हैं Facebook बैठते हैं घर आते हैं फिर सुब़ जाते हैं कुछ नहीं करते हैं customer's need is satisfied ठीक है, management translate this terms of goal to be achieved and assign them to achieve it, assign the mean to achieve it, क्या कह रहा है, management translate करती है goals को, to be achieved कि जो हमने goals बनाए है, उनको में पूरा भी तो करना है, अब आप देखो अब बड़े सारी target बनाते हो न, 11th में target था, यार paper आने माले अब तो पढ़ना है, पढ़ना है, लास्ट की वीक में इतनी पढ़ा ही करूँगा, top करना है, कुछ नहीं हुआ 12th में यार, अब तो school में pre-boards आ गए है, बहुत पढ़ना है, बहुत पढ़ना है, पढ़ते हो, नहीं, ठीक है, लेकिन वो क्या कह रहा है, management हमें help करते है, हमारे targets को पूरा करने में, हमारे goals को पूरा करने में, okay, हमने दोनों चीज़े पढ़ लिए, हमने management of work भी पढ़ लिया management of people भी पढ़ लिया, अब आते है management of operation, operation का मतलब क्या होता है, बटा, operation का मतलब होता है, कोई भी काम, तो क्या कह रहा है, in order to survive every organization has to produce goods and services, बटा survival का मतलब होता है, एक organization को exist करना, एक market के अंदर, अगर आप एक company खोलते हैं, आज एक office खोलते हैं, किसी भी चीज़ का business start करते हैं, तो आपके लिए survival बहुत जरूरी है क्यों, क्योंकि आपको market के अंदर exist करना है, survival मतलब कि जितना आपने पैसा लगा है, at least आप उतना तो recover कर पाओ तो क्या कह रहा है, this require a production process which transform input into desired output for consumption transform input into desired output का मतलब क्या होता है बटा, अगर आपने एक raw material लिया let's suppose मैं कहता हूँ, यह मेरी shirt है आपने इसका कपड़ा लिया, अगर आपने इसका कपड़ा लिया, तो आपका target क्या है, इसको convert करना, किस चीज में किस चीज में, shirt में तो जो shirt हो गई, वो आपका target हो गया, कि आपको इसको translate करना है by following a production process, production process ही तो होगा, जिसकी help से आप पूरी production करोगे shirt बनेगी, पहले कपड़ा कटेगा, फिर shirt बनेगी, फिर buttons लगेंगे design होगा, सब कुछ, चीज़क है फिर किरे, it is interlinked with both management of work and management of people, बेटा वो कह रहा है operation तभी हो पाएगा, काम तभी हो पाएगा, जब लोग होंगे पहला लोग होंगे, दूसरा काम होगा, यानि कि management of work and management of people is necessary for the management of operation ठीक है, यहां तक बात clear है सबको, ओके वेरी गुड, आगे चलते हैं अब थोड़ा सा next point is, management is a continuous process, मेरा आप लोग उसे सवाल continuous process का मतलब क्या होता है continuous process का मतलब होता है बार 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 बार, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ आप कोई भी काम करते हैं अगर एक बार करेंगे, तो क्या वो काम effective होगा, जिसे मैंने आजकल देखा है लोग को, आजकल obviously बाता है, इस टाइम no shave number चल रहा है, ठीक है, आप एक बार shave करवाते हैं, आपने shave बड़ी करी आपने shave sit कराई, अगर मैं आपसे पूछता हूँ, आपने आज shave sit कराई, अब उसको 6 महीने तक कुछ भी ना कराएं तो क्या वो possible है, कि वो अच्छी लगीगी नहीं न, same cheese is with the management, बेटा अगर मैं आपको बोलता हूँ, कि आपने management एक बार follow कर ली, आज करी कल नहीं करी, कल करी फिर चार दिन बाद नहीं करी, फिर अगले दिन करी, फिर दस दिन बाद नहीं करी, बेटा कोई फायदा नहीं, किसी भी चीज को एक बार करने से कोई फायदा नहीं, whenever you are doing it regularly, again and again and again, तब भी वो successful है तो क्या कह रहा है, management एक continuous process है, सिर्फ एक बार करने से organization के goal पूरे नहीं होने वाले तो क्या कहता है, all the functions of management, that is planning, organizing, staffing, directing and controlling, are performed by all the managers at continuous basis, ठीक है अच्छा इसने क्या बोला, all the managers, all the managers क्यों, क्योंकि बेटा, all pervasive है, ठीक है, फिर क्या कहता है, all these functions are simultaneously performed by the managers साथ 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 सारे काम होते जाएं, ठीक है, task of manager consists of an ongoing series of function, for example manager at big bazaar performs several different functions in a single day, like planning, solving employees issues checking stock, managing sales schemes, तो बेटा, देखो कितना सारा काम कर रहा है, तो क्या कह रहा है, simultaneously सारे काम साथ साथ होने चीए, यह नहीं कि अगर हम सिर्फ सिर्फ, इस चीज में सोच रहे हैं कि यार, चलो management कर रहे हैं, अब इसके अलावब कोई और काम नहीं करना, you have to do all the tasks, ठीक है, okay, next पे आते है management as a group activity, अब इसका मतलब क्या है इसका मतलब बिल्कुल सिंपल है, मैं आपसे बोलता हूँ, अगर मेरी organization में 10 लोग काम करते हैं, बेटा, उस 10 में से, सिर्फ उस सिर्फ 10 में से, सिर्फ उस सिर्फ 2 लोग follow कर रहे है management को, बाकी नहीं कर रहे हैं, धीट हैं, मानते ही नहीं है, कितरा मर्जी बोल लें? आपकी class में इसा ही होता है, आपकी teacher कहती है homework करके लाना, class में सिर्फ 2 लोग बच्चे करते हैं, ठीक है? तो बेटा, यह गलत है, क्यों? वो क्या कहता है, management किसी एक के या दो के follow करने से नहीं चलेगा, management is a group activity, it is followed by all people of the organization, that is, throughout the organization follow हो नहीं चाहिए, ठीक है? क्या कहते है? An organization is a collection of diverse individual with different needs, every member of the group has a different purpose for joining the organization, but as a member of the organization, they work towards the fulfilling common organization goal. पिटे, क्या कह रहा है, हर organization के लोग आ रहे है, वो अलग-अलग motive से आ रहे है, let's suppose, किसी को कुछ काम है, आपको अपनी बहन के लिए पैसा कमाना है, मुझे अपनी ममा के लिए पैसा कमाना है, किसी को अपने फादर के लिए पैसा कमाना है, लेकिन सारे जब organization में आके काम कर रहे हैं, for the organization goal right फिर कहता है this require teamwork and coordination इसके बारे में पढ़ेंगे भी coordination के बारे में of individual efforts in a common direction right मतलब सब के सब एक particular direction में काम करेंगे management should also enable its member to grow and develop as needs and opportunities changes बेटा क्या कह रहा है management enable करे motivate करें अपने organizational people को to grow and development grow का मतलब क्या होता है किसी भी अपने business को बढ़ाना expand करना development is also something like that तो क्या कह रहा है as needs and opportunities changes बेटा ओविसी बात है time to time हमारी opportunities बदलती है needs बदलती है तो हमें अपने business को according to that needs change करना पड़ेगा right फिर आते हैं next point पे क्या कह रहा है management is dynamic function dynamic function का मतलब क्या होता है dynamic function का मतलब होता है कि हमें अपने management को according to the situation according to the situation change करना पड़ेगा it's like adaptability that is adapt itself according to the changing environment जैसे मैं आपको एक चोटा सा example देता हूँ might be आप सब लोगों ने सुना होगा obviously बात है जाते भी होगे mcdonald's जाते हो क्या बात अवाज ने आ रही नहीं जाते अचा जाते हो ठीक है ठीक है आप mcd जाते है वहाँ पर क्या खाते है generally अगर वेच खाने की बात होती है वेच खाते हैं हम जाद जादा mc veggie खा लेंगे या mc कालोटी की खा लेंगे आप मेंसे मुझे नहीं पता है I'm not sure आप मेंसे अगर कोई बाहर गया हो तो आपने देखा हो पता है अगर आप बाहर के mcd में जाओगे न तो वहाँ पर ऐसा नहीं है वहाँ पर आपको mostly chicken items मिलेंगे वहाँ पर आपको veg मिलेगा ही नहीं आपको पता है यह जो mc veggie और mc alo tiki है यह इंडिया से बाहर मिलता ही नहीं क्यों नहीं मिलता पता है जब mcd ने ऐसा सोचा कि वह इंडिया में आके काम करेगी mcd ने जो इंडिया में आके काम करने की सोची न तो उसको लगा कि यार ओविसी बात है कि हम दो टाइपस के मीट बेचते हैं एक तो पॉर्क और एक एक तो पॉर्क का बेचते हैं और एक काओ का ठीक है अब उनको था कि अगर हम यह चीज इंडिया में बेचेंगे तो आविसली इप्रीट अप्रॉब्लम फर उस राइट य उन्होंने एक नया मेन्यू प्रिपेर किया जिसके अंदर सारी वेज आइटम जाली और कुछ चिकिन के आइटम जाली लेकिन अगर इंडिया से बाहर जाओगे तो ऐसा नहीं है क्यों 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 इसको पता था मुझे इंडिया नमार्कर में सर्वाइफ करना अगर ऐसा देजा नहीं करता तो बेटा सर्वाइफ नहीं करता दस दिन में बंद हो चाहता एक और चोट ऐसे एकजामबल देतों में इक डी कही है अगर आप इंडिया से बाहर जाएंगी ना महां पर पता है क्या होता है लेट सबोसमें में में गया मैंने दो बोगर्च लिए मैंने बोला भी है एक Pepsi भी देते ना नॉमल सी बात है हम जाते है Pepsi लेते है मैंने एक Pepsi ली उसने Pepsi दी मैं गया मैंने एक Pepsi पी ली अब मुझे लगता है कि यार एक Pepsi की और नीड है कुछ ही नहीं करना आपने एक आउंटर पर जाना है आपने कहना है भाया can you please refill it वो glass लेगा उसको refill करेगा आपको वापस देदेगा that's reality मतलब जब मैंने ये पढ़ा I was literally shocked मैंने कहीं ये तो कुछ भी नहीं है हमारे इंडिया में तो ऐसे होगा हम जैसे let's suppose क्या होगा हम सारे जाते हैं ठीक है पूरी फैमली एक ही glass की कहुष में पीजाएगी that was the reason हुने इंडिया में इस टीज को नहीं रखा right क्यूंकि they just want कि हम इंडिया के accordingly अपनी चीजों को maintain करें this is what this is dynamic they have to be changed according to the environment एक और चोटा से एक्जामपल याद आया है मुझे आपको पता है इंडिया से बाहर कभी है अगर आप मेट्रो में जाएंगे तो वहाँ पर ऐसा नहीं होता कि आप टोकन टच करो तभी आप अंदर जापा होगे ऐसा वाला सिस्टम नहीं है यार हमारे इंडिया में तो पता है कुछ ही नहीं करना लोगों ने ठीक है अगर ऐसा कुछ होगा ना सब के सब अंदर गुझ जाएंगे ठीक है और टिकेट लेंगे नहीं वहाँ पर ऐसा नहीं होता वहाँ पर सब को पता है यार अगर हम मेट्रो में आया नहीं तो बें टिकेट लेनी है तो टिकेट लेते हैं अंदर जाते हैं और ट्रावल करते हैं और घर चले जाते हैं लेकिन यहाँ पर क्या है उनको पता था अगर हमने ऐसा रखा न तो लोग ऐसे निखल जाएंगे टिकेट खरीदेंगे नहीं तो इसमें टोकन सिस्टम रखा कि टोकन टच करेंगे तब यह बिल्ट शिक्ह जिलेकिन टौकन लें जाते हैं इसको इन बेनें इस इफेट आपको करना पड करता है ए सब दर चेंजिक केश Ciao एकसिंट आपको political factor, एक organization interact करती है, बहुत सारे external factors के साथ, external factor की बात करो मतलब बिटा, obvious ही बात है, जब आप market में काम करते हैं, तो आप सिर्फ अखेले काम नहीं कर रहे हैं, आपके लिए बाहर competitors भी हैं, government भी हैं, other factors भी हैं, फिर क्या कहता है, in order to be successful, an organization must change itself and its goal, according to the need of the environment, बिटा अगर आप एक organization की बात करें, अगर आप एक particular economy में, एक particular market में काम करते हैं, तो you have to be changed according to the environment, right, क्योंकि environment की जरूरत है change करना, तो you have to change, आपको change करना पड़ेगा, आपको बदलना पड़ेगा, ठीक है, जिसे यहां लिखा है, देखो, for example, McDonald's made major changes in its menu, to be able to survive in the Indian market, I think मैंने यह example दिया था आपको, okay, चलिए, इसके बाद आगे चलते हैं, next point, that is management is an intangible force, मेरे खाल चाहिए आप सब लोग को बता हुआ, intangible का मतलब क्या होता है, अचा चलो, इस पर भी एक example देता हूँ, intangible का मतलब क्या कहता है, कि intangible का मतलब management देखी नहीं जा सकती, I think आपने पढ़ा हुआ, intangible assets क्या होते हैं, very good, intangible assets होते हैं, which cannot be seen or touched, ठीक है, अचा, अगर मैं बात करूँ, management intangible, तो management intangible कैसे है, बेटा, एक छोटा सा example लेते हैं, let's suppose आपके पापा ने बोला, कि यार आज घर पे खाने का मन नहीं है, आज हम dinner करने चलते हैं, ठीक है, आप खुश, मज़ा आगया, आज तो बाहर खाना मिलेगा, ओके, चालो, हम बाहर गए खाना खाने, हम जाके क्रेस्टरॉन में बैठे हैं, हम जाके बैठे, पांच मिनट होगे, कोई बेटर नहीं आ रहा, order तो छोड़ो, पानी बूझने नहीं आ रहा, ठीक है, आपने बुला, excuse me, बंदा आया, हाँ जी, भया, पानी तो पला दीजे, पानी ले आया, फिर पांच मिनट होगे, फिर कोई नहीं आ रहा, फिर आपने बुला, excuse me, बहिए, order तो ले जी, हाँ जी, आपने order दे दिया, 15 मिनट के बाद खाना आया, चलो, कोई बात नहीं जी, उसके बाद आपने फिर कहा कि और रोटी ले आया, दस मिनट होगे, फिर खाना नहीं आ रहा, ठीक है, आप मैनेजर को बोल रहे हैं, वो कुछ सुननी रहा, बिल मांगा, तो दस मिनट में आया, अब इस एक्जाम्पल को यह छोड़ देते हैं, एक सेकिंड के लिए, on the other hand, किसी और दिन, आप किसी और रेस्टराण में गए, आप एंटर हुए, वहाँ पर गेट पर पर परसन करता हुआ था उसने का, आईये सर, आप जैसे ही टेबल पर बे बैठे ही थे, परसन आगया, आप के लिए पानी लेके, पानी सर्फ किया, जैसे ही वह पानी देके गया, एक और परसन आगया, हाँ जी सर, क्या लेंगे आप अपना ओर बताईए, सोच रहे हो, वह डिफरेंस फील कर रहे हो, दोनों, दोनों केसे में, अब क्या हुआ, जैसे ही आपने ओर किया, within 10 मिनिट्स, 7-8 मिनिट्स, in fact, I can say, खाना आगया, ठीक है, खाना जैसी आए, वह परसन आए, उसने आपको ऐसे सर्फ किया, प्रॉपर खाना बना देखे गया, ठीक है, उसके बाद, अभी 2-4 मिनिटी वीडियो थे, बीच में पूछना आगया, सर कुछ और लेंगे आप, आपने बोला, 5-4 मिनिट्स हाँ भी आए, दो रोटी लेंगे, सर दो मिनिट में रोटी आगयी, this is what, आप को दिखना ही नहीं है, आप मेरी बात समझ रहे हैं, मेरा पॉइंट को समझ नहीं कोशिश कर रहे हैं, आप को दिखना ही रहे हैं कुछ, लेकिन जस्ट फील कर रहे हैं, क्यों, क्योंकि second वाले case में management follow हो रही थी, first वाले case में management follow नहीं हो रही थी, right, ओके, एक बाद समझते हैं पढ़के, management is an intangible force, that cannot be seen, but its presence can be felt, यह देखी नहीं जा सकती, इसको feel करा जा सकता है, in the way the organization function, जिस way में organization function कर रहे हैं, the effect of management is noticeable in an organization, where targets are meet accordingly to plan, employees are happy and satisfied, वो कह रहा है, organization के अदर एक noticeable point होता है, कि अगर management follow हो रही है, तो हमें दिख सकती है, क्योंकि अगर हमारे जो plans हैं, जो भी organization के plans हैं, वो meet हो रहे हैं, employees happy है वो satisfied है, moreover there is orderliness instead of cause, एक organization के अदर orderliness काम हो रहा है, rather than cause, कोई problem नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, okay, very good, अब एक बर इसके points दुबारा से पढ़ लेते हैं, simply, क्या कहता है, characteristics of management, सबसे पहला, management is all pervasive, management is an intangible force, group goal, goal oriented, multidimensional, continuous process and dynamic, एक पर मेरे साथ बोलेंगे फिर से, जैसे इसे मैं बोलूँगा, वैसे इसे बोलेंगे मेरे साथ साथ, पका, okay, सबसे पहला, all pervasive, फिर, intangible force, फिर, group goal, next, goal oriented, next, multidimensional, next, continuous process, next, dynamic, clear, okay, चलिए, next topic पर आते हैं, फटा फट से, next heading डालिए बेटा, objective, objectives of, management, okay, चलिए, objective जो होते हैं, management के, वो तीन तरीके के होते हैं, ठीके, किते तरीके के होते हैं, तीन, इसको learn करने का भी एक तरीका है, मुझे लगता था, मेरे कहाल से, इसके लिए होना नहीं चाहिए था, फिर भी मैने बना दिया, अचा चलो पहले लिख लेते हैं, organizational, objective, फिर, social, objective, next is, personal objective, okay, इसको learn करने का तरीका है, बिटा, this is, O-S-P, that is, online shopping password, किसी को बतारा नहीं होता, online shopping password है न, नहीं तो हमारे, ID पे, कुछ न कुछ, गरबड करतेगा न, okay, next, यह, organization objective, further, तीन चीज़ों में, divide होता बिटा, one is, इसको भी, code की help से, learn करेंगे, that is, GPS, GPS, GPS पता है आपको क्या होता है, GPS, जिसकी help से हम, कुछ भी गाड़ी के अंदर, find out कर सकते हैं, मतब, अगर हमें कोई map, find out करना हो, GPS लगा होता है गाड़ी में, like, basically, पता लग जा था कि, आपकी गाड़ी कहां पर है, जैसे, profit and growth, ओके, यह बात सबको clear है, चलो, यह note कर लिया आपने, कर लो फटा फट जल्दी से, ओके, चलो, आगे continue करते हैं, इसको फटा फट से बेटा, क्या कहते हैं, objectives होते हैं, पहले ही समझते हैं, ठीक है, ज़रूर यह भाई, ठीक है, management seeks to achieve, certain objectives, which are desired result of an activity, they must be derived, from the basic purpose, of the business, they must be derived from the basic, क्या कह रहा है, किसी भी organization में, management seeks to achieve, certain objective, which are desired result of an activity, जो ज़रूरत है, किसी भी activity को करने के लिए, वो हमारे objective है, basically एक organization, जो करना चाहती है, different different objectives होते हैं, उसके, they must be derived, from the basic purpose of the business, जो मेरा organization का, मेरे business का basic purpose है, वहीं से derived होते हैं, in any organization, there are different objectives, and management has to achieve, all objectives, in an effective and efficient manner, हर organization के अंदर, different different objectives होते हैं, आपकी organization का लगए objective होगा, मेरी organization का लगए objective है, ठीक है, फिर क्या कह रहा है, management को सारे, सारे के सारे, हमारे objective अचीव करने होते हैं, effectively और efficiently, objectives can be classified into, organizational, social and personal objective, क्या कह रहा हैं, हमारे जो, objective हैं, वो तीन तरीके से, divide हैं, one is organizational, other one is, social, and next one is, personal, सबसे पहले बात करते हैं, मेरा, organizational objective की, ठीक है, organizational objective क्या कहता है, मैंने कहा, organizational objective के अंदर, तीन चीज़े हैं, क्या, तीन चीज़े हैं बेटा, G, P, और S, लेकिन इसको उल्टा पढ़ेंगे, कैसे, survival, profit and growth, सबसे पहले बात करते हैं, organizational objective का मतलब क्या है, ठीक है, क्या कहता है, management is responsible for setting, and achieving objective, of an organization, बेटा, फिर कहता है, it has to achieve a variety of objective, in all areas, considering the interest of, all stakeholders, including shareholder, employee, customer, and the government, management को, सिर्फ मालिकों का फाइदा नहीं देखना, जितने stakeholders, जिसने कंपनी में पैसा लगाया है, जितने भी कंपनी के employees, जितने भी customers, सब का फाइदा देखना है, चीक है, सब का फाइदा देखा उसने, okay, next is, the main objective of any organization, should be utilized, human and material resources, to maximum possible advantage, that is, fulfill the economic objective of business, वो क्या कह रहा है, हमें ये भी देखना है, की main objective क्या organization का, की utilize करना है हमने, human or material resources, human मतलब, हमारे human resource, और material resources मतलब, जो भी हमारे पास material है, जिसकी help से हम अपने goods बना रहे है, उनको to the maximum extent तक use करना है, okay, इसके लिए तीन चीज़े हमारे पास, survival, profit and growth, बिटा, survival का मतलब क्या होता है, survival का मतलब होता है, आपको पता है, let's suppose आपने एक business start किया, ठीक है, example यह बीज़े समझना, जो मैंने 10,00,000 पर लगा है, वो तो recover हो, मतलब कम से कम, let's suppose अगर महीने की मेरी 20,000 पर cost आ रही है, तो 20,000 पर cost तो हो, मतलब 20,000 पर cost तो recover हो, जो मैंने समान दुकान पर रखा, कम से कम बिके तो सही, जादा profit पर ना सही, cost cost पर सही, या कम-कम पर बिके, लेकिन बिके तो सही, that is my survival, which is necessity of an organization to survive in the market, फिर आते हैं पर प्रॉफिट पर, जैसे जैसे हमारा time period बीटता जाता है, हम famous होते जाते हैं, वैसे वैसे हमारी organization थोड़ी थोड़ी बढ़ती जाती है, लोगों को पता लगता जाता है मेरे business के बारे में, लोग आना start कर देते हैं, फिर क्या करते हैं, लोग मेरा समान खरीद लेते हैं, और ज़्यादा खरीदते हैं, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, अब मेरी number of units जज़ादा बिकरी हैं, तो मुझे कुछ-कुछ profit होने लग गया तो मतलब मेरी cost तो निकल रही है उसके अलावा पर मुझे कुछ profit निल रहा है यह तो हो गया second stage फिर आते third stage पर third stage के होती है बेटा अब मैंने बहुत profit कमा लिया अब समय आ गया है कि मैं बहुत सारा पैसा कमा चुक हूँ तो मुझे अपने business को expand करना है या तो मेरी expand का मतलब क्या होगा basically यहां पर कि in terms of आपने एक नई दुकान खरीद लिया आपकी एक छोटी दुकान थी आपने एक बड़ी दुकान भी खरीद लिया और छोटी भी है या फिर उसी दुकान को बड़ा कर लिया या आपकी sales बढ़ गई या आपकी machinery बढ़ गई पहले आपके बस सिफ एक machinery थी अब कितनी हो गई? चार machinery हो गई फिर आपके बस छे machinery हो गई This is what? This is growth of an organization या in terms of आपके number of products बढ़ गए पहले एक product बेशते हैं एक type के अब चार type के बेशते हो ठीक है? तो क्या करता है survival में? It is a basic objective of any business ये किसी भी business का एक basic objective है In order to survive, management must earn enough revenue to cover cost अगर survive करने की बात करें तो survive करते हैं हमें basically at least जो minimum cost है न हमारी वो तो recover करनी है फिर आते है में नेक्स पे profit मेर, survival is not enough for business क्या रहे भाई सिर्फ सिर्फ खर्चे निगालने से खाम नहीं चलेगा घर पे भी तो कुछ पैसे देने हैं ठीक है? तो profit provide a vital incentive for successful continued operation of the business profit is essential for covering cost and risk of the business profit जरूरी है किस लिए? profit जरूरी है मेरी cost को cover करने के लिए plus जो business में मुझे risk हो रहे है वो भी तो महीं से पूरे करूँगा फिर आते हैं growth पे a business need to add its prospect in the long run and for this it's important business to grow business को अगर कुछ नए aspects अपने business का जोड़ना है long run में long run में पैसा कमाना है तो उसके लिए growth जरूरी है obviously जब आप यह सोचेंगे कि मुझे long run में पैसा कमाना है तो you will grow ठीक है growth of a business can be measured in terms of sales volume increase in number of employees number of producers or increase in capital investment कि पहले मेरे business में सिर्फ 10,00,00 पे लगा था अब 1 करोड पे लग गया पहले business में 1 करोड लगा था अब 10 करोड लग गया right okay next point पे आते हैं बिटा next point is social objective अब social objective की बात करते हैं बिटा social objective क्या होता social objective का example होता है बिटा जैसे की आपने देखा होगा आप लोग registers use करते हैं आजकल सभी बच्चे महेंगे वाले register use करते हैं न ठीक है classmate के register use करते हैं अपने register की back page पे देखिए back मतलब बिल्कुल जो last आपका जो गत्ता लगा होई register पे उसके last page पे देखिए last पे बिल्कुल वहाँ पे न quiz बाले की बात नहीं घर रहा बिटा जो बाहर की side है उस पे लिखा होता है कि when you are purchasing four register उस चार register में से एक रुपया गरीब बच्चों की पढ़ाई के लिए जाता है मेटा this is what organization अपना social objective पूरा कर रहे है society के लिए कुछ कर रहे है इसी तरह Asian Pains एक अपनी है वो भी almost अपने profit का 20-30% किस क्या करती है 20-30% जितने भी गरीब बच्चे हैं उनकी पढ़ाई के लिए लगा देती यह आपने टीवी में एक आड देखियोगी अनपमक्यार की आड आती है पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया that is also the same कि आप वो पढ़ाई खरीदेंगे उसको profit होगा वो पैसा जाके use करेगी किसके लिए बच्चों के लिए गरीब बच्चों की मदद के लिए उनकी पढ़ाई के लिए ठीक है that is also part of social objective अब पढ़ते है जरा every organization whether it is a business or non-business has a social obligation to fulfill हर organization की एक social responsibility होती है this refers to consistently creating economic value for various constituents of the society अच्छा एक बात और बेटा जरूरी नहीं सरफ गरीब बच्चों की मदद कुछ बच्चे नहीं इस बात को mind में बठा लेते है कि अच्छा गरीब बच्चों की मदद करने का मतलब यह है कि हम social कर रहे है ऐसा नहीं है ऐसा भी होता है जैसे मालनों कुछ organization है जैसे factory है मेरी एक factory है मैंने factory में ऐसी eco-friendly techniques use करी है जिसकी वैसे environment खराब नहीं हो रहा लोगों को problem नहीं हो रही दुआ नहीं हो रहा ऐसा भी करना है that is also social objective जैसे आज कल आप देखी नहीं वैसी दुआइं की वैसे कितनी problem चल रही है smoke चल रहा है objectives which are desired to be achieved for the benefit of the society are known as social objective for example using environment friendly methods of production giving employment opportunities to the disadvantage section of the society and providing basic humanities like school ठीक है disadvantage section of the society मतलब जो पिछडी हुई जगाए है ठीक है next पे आते हैं बेटा next is personal objective अब personal objective क्या होता है बेटा personal objective का मतलब होता है कि एक organization को social society के बारे में तो सोचना ही चाहिए ठीक है और organizational objective के बारे में सोचना चाहिए ये भी ठीक है लेकिन साथ ही साथ personal objective of the employees भी ध्यान देना चाहिए जैसे कि everybody wants देखो अगर आप एक organization में काम करते हैं और आपको इस चीज की recognition ना मले कि आपको अच्छा लगेगा recognition समझते हैं जैसे माल लो आपने कोई काम किया school में आपने बहुत अच्छा काम किया जो आपने काम किया नो उसके विए से school को बहुत बढ़ा profit दो है लेत्सब्स एक लाग पर पर प्रॉफिट दो है भाई देख रहा है मेरी वैसे काम हुए होते हैं अगर माल लो आप ऐसे हो रहे हो ठीक है आप तो सिर्फ दोस्तों के सामने ऐसे चाड़ दिखा रहे थे आपको बुलाया स्टेज पर assembly में आपको स्टेज पर बुला लिया स्टेज पर बुलाया और कहा गया बच्चों देखिए इस बच्चे की वज़ा से आझ हमारे स्कूल को एक लाख रुपे का फायदा हुआ है आपको पता हैं आप नो और जाएधा वो जाओगे औरे भाई मेरी वे से फायदा हुआ है school में जो आपको नहीं भी जानता था ना वो भी जानने लग जाएगा, ऐसे ही होता है same चीज, organization जब लोग काम करते हैं, उनको लगता है कि हमने अगर organization के लिए कुछ किया, उसके लिए हमें recognition दी जाए, अचा इसका example देता हूँ आप अभी फिर से example लेते है objective, that is a part of this objective जिसके अंदर उसको recognition मिल रही है, कि उसने इस महीने अच्छा काम किया होता है ना, कि भाई, मुझा लगे कि मेरी bullet-in board पे photo लग गई या कहीं भी ऐसी जगा जो आते-जाते सब को दिखरी organization के थाथ, ऐसी जगा, वहाँ पे people, who have different personality एक organization में बहुत सारे अलग-अलग लोग आते है, जिनकी अलग-अलग personalities होती है background से आते है and अलग-अलग objectives होते है they all become part of the organization to satisfy their diverse need, ठीक है these needs can be financial need, such as competitive salary perks, perks मतलब other benefits social need, such as peer recognition, higher level needs that is personal growth and development, बिटा, अगर मैं इसकी बात करूँ इस point की तो क्या कह रहा है, financial need हर किसी की कुछ financial need होती है कि उसको पैसा चोईए, ash करने के लिए ठीक है, box चाहिए, salary के अलावा भी कुछ मिल जाए तो, social need peer recognition, जैसे मैंने बताया कि महाँ पे, board पे लिखा होता है की employee of the month, हाना ठीक है, फिर कह रहा है, higher level need, higher level need बिटा, अब आपको 10 साल हो गए हैं, company में काम करते let's suppose किसी company में 10 साल हो गए हैं काम करते आप सोचोंगे नहीं, आप बहुत कर लिए company के लिए, मुझे cabin wagon मिले गाड़ी वाड़ी मिले, बंगला बिले, company के दिव से, ऐसी होता न ठीक है, तो क्या कह रहा है कि social need, such as peer recognition, higher level need, such as personal growth and development तो इसका मतलब इसको conclude करते हैं last में कि हमने पढ़ा हमारे objectives तीन होते हैं, organizational social और personal उसके बाद, organization further तीन चीज़ों में divide होते हैं, survival profit and growth social objective में ने बता दिया when you are doing something for the society personal objective when you are doing for the personal objective of the employee ओके पेटा, thank you so much आज का lecture हम यही पर खतम करते हैं बाकी का पार्ट हम next lecture में करेंगे ठीक है, thank you so much for being with us थांक्यू करेंगे